कि एंसी अर्ट इस्ट्री क्लास 11 का चेप्टर सेगेंड एंपायर अक्रॉज दा अक्रॉस थ्री कॉंटेनेंट रोमन इंपायर जो काफी फैल हुआ था मतलब उसकी जो टेरे ट्रिट्री इस सीमा काफी लंभी पैली यूरोप से लेकर पूरी नौर्थ अफ्रिका तक इसकी टेरिट्री रोमन इंपायर की फैली हो इती है और इसमें Roman Empire के बारे में ही दिया हुआ है इस चप्टर में हम देखेंगे मतलब Roman Empire के बारे में किसके इस थापना कैसे हुई इसने क्या कि आप पॉलिटिकल पार्टी कौन कौन सी थी थी उन्होंने किसको कैसे शेप करा जो आज मतलब जो पॉदिशन है और वहाँ पर कितने ताइब के सोशल गुर्पे माया मतलब कितने कितने प्रकार के लोग रहा करते ते उस टाइम पर और उनकी भाष्चाए क्या थी और उनका कल्चर या था और वहां पर महिलाओं को काफी अच्छी पोजिशन दीजिए मतलब अगर कंपेर करा जाए मतलब आज के टाइम पर लेव लेवर उस टाइप की थी तो वह मतलब जो लेवर थे वह अपनी आजादी से वंचित थे मतलब आजादी क्या होती है उन्हें पता ही नहीं था और फिफ्ट सेंचुरी में क्या हुआ यह जो एंपायर वह थोड़ा से डिवाइड हो गया मतलब बढ़ गया वेस्ट कुछ वेस्ट में चला गया और कुछ इस्ट में चला गया लेकिन जो इस्टन वाला पार्ट है वह तो वह काफी कुछ टाइम तक प्रॉस्पेरस रहा समपने रहा और आंगे हम जो खिलाफत यह पढ़ात लुखत लुखत जो खिलाफत आंदुलन खिलाफत मुनमेंड वी खिलाफत है पाऩारणी और गया पॉसकी परोस्पेरिटी क्या थी क्या था रीजन ट्रीडिशन क्या अधा अर्बन उर्बनाईजेशन का था ऊस में καईRO रूब में दूसरा है है डौक्वेंट्स så Fell बाकि yükर्च कर डूक्यूस कि ए टोक्वेंट्स के रूप में अनल के रूप में मतलब जो एक साल का Rekесть है de एक वनवर्ट सब्स्टिट्टूट ए डबल एन एलस एनल मतलब एक साल का जो भी रिकॉर्ड लेखा जो कहें चाया किसी कानून संबंद दे तो इसे एनल बोलते हैं अब रिकॉर्ड बेसिकली क्या क्या होते थे लेटर होते थे स्पीच होती थी लॉज होते थे और भी कई सा होता है इस पर लिखी जाती है पर ये प्लांट नेल नदी ऑख किनारे बात्ल की खाया जाता है है मतलब इसको बेसिकली लिखने के रूप में मतलब इस परकार ताउज़न dow मिले है उर जो यह लिखता था पेपर और जो इसको इसका नियू होता था उसको पेपरो बहुकर के कहते दिम जो स्कोलर होता ता उसको यह बोल देते और बाखी के जो material चीज़ और जो आर्केलोजिस्ट को इसकी खोज में मिली हैं जैसे कई सारी चीज़े हैं जो मत इस्ट्रक्चार के पोटरी है कौईन्स है और कई सारी चीज़े हैं मतलब एक्सकेवेशन मतलब जो खुदाई में मिली हैं आर्केलोजिस्ट को इसके अलावा भी कई सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट से मतलब हर सोर्स मतलब हर एक वारा फोस्राट को किस बात को कि सारी में बात करता है दो पावरफुल रूलर हैं जिन्होंने अपना सामरज यूरोप में नौर्थ अफरीका में मिडेल इस्ट में फेला कर रखा था कबसे कबसे ये बर्थ ओफ क्रिस्ट मतलब क्रिस्ट के जन्म से लेकर सेवन सेंचुरी तक अब ये दो एमपायर कौन कौन से दिये थे रोम और इरण रोम और एरानियन मतलब आपस में ये लोग हिस्टरी के बात करें तो आपस में इन्हों ने जादतर आपस में लड़ाई ही लड़ी है ये दो आपस में मतलब पास पास थे एक दूसरे के एक नदी से साटे हुए थे यूफित नदी इन बोइसमें अलग करती थे इस चैप्टर में हम ज्यादतर रोम के बारे में पढ़ेंगे रोम एंपायर के बारे में बшего ही लोग हैं उनके बारे में भी पढ़ेंगे अगर आप मेपपर नजर डालेंगे तो देखेंगे कि यूरोप को और अफरीका को एक जो सेपरेड अलग कर रहे है वो वेस्ट वेस्ट से लेकि इस्ट सीरिय तक फिला हुए जिसको जिसको सामने तोर पर मेडिटेरियन सी के नाम से जाना जाता है और जो मेडिटेरियन है यह उस टाइम के रोम एंपायर का हिर्दे था हाट था रोम ने कहा कहा तक अपना जो सामराजे फिला के रखा तो जो मेडिटेरियन सी है उसके अंडर में थी और जो उसकी जो बॉंटरी है वो नौर्थ से ल नौर्थ की बॉंड रीती हैं और साउथ का जो एक्सपेंशन था साउथ में कहां तक कहां कहां तक फेले था रोम सामराज यह सहारा डेजर्ट है मतलब जिसको सहारा नाम से भी जाना जाता था और इस प्रकार से रोम इंपायर काफी फेला हुआ था और एरान ने भी कैप्ट केप्सिकंसी कंट्रोल करके रखी ती जैसे रोम ने मेडिटेरेंसी कंट्रोल करके रखी थी एरान ने केप्सिकंसी कंट्रोल करके रखी थी जो कि एस्ट अरब तक फेला हुआ था और कुछ-कुछ पार अफगानिस्तान तक भी फेला हुआ था और सामने तोर पर यह दो प्रेंग द्वाइट को बेसिकली दो फेस में बाटा जा सकता है मतलब दो पार्ट में रोम इंपायर को पाटा जा सकते हैं पहला है अरली दूसरा अलेट मतलब पहला जो है पहले वाला और फिर उसके बाद बाद वाला अब ये डिपेंट किस बेसिस पर करेंगे ये जो थाट सेंचुरी उसके बेसिस पर अब ये कैसे होगा जो थाट सेंचुरी के पहले वाला पार्ट है उसको अरली अरली एंपायर मतब अरली एंपायर रोमन एंपायर के नाम से जाना जाएगा और जो थाट सेंचुरी के एक एरान एंपौयर और एक एरामियन एंपौयर मतलब रोमन इंपौयर तका पंपूचर और भो ख़ख़य यहरा पाला था नहों इर्दर्टीन का सव्श्ख लेगता है'reाउस उसके बाद आन कशनियुक्ताइव और सेपोर पर राज्ड़ ञेघ का रहा ने हैंजित सक्वस्टा प्रिशाशन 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 प् एक boundary line करती थी चाहे कोई भी व्यक्ति हो अगर वो एक शाशन के बीच में कहीं पर भी रह रहा हूं या वो किसी भी भाशा का यूज कर रहा हूं वो राजा के अंडर में मतलब वो प्रजा जो कहलाती थी राजा के अंडर में कहलाती थी 27 BC में अगस्टस ने जिस सामराज्ज का सामराज्ज की स्थापना की थी उसे प्रिंसिपिट कहा जादा था वो एक ऐसा एक मात्र राजा था उनली रियल सोर्स अथारिटी जिसको कल्पना में जिन्दा रखा गया था लीडिंग सिडिजन के तोर पर नॉट दा एपसलूट रूलर मतलब वो एक ताना शाही राजा नहीं था और यसा करा इसलिए गया था रिस्पेक्ट फॉर दा सेनेट मतलब सेनेट बेसिकली मतलब वो था सभा के जखते इसको सेनेट की रिस्पेक्ट के लिए जिसको कंट्रॉल किया करता था पहले रूम के द्वारा जो कि पहले एक गणंतन्तर माना जाता था मतलब पहले एक रिपब्लिक था रिपब्लिक स्टेट था सिनेट एक्जिस्ट करता रहा है रोम में कई सदियों तक कई सेंचुरिस तक अबॉडी रिप्रेजेंट दा एरिस्टोक्रेसी मतलब जो अमीर वर्क के लोग थे वो इसको रिप्रेजेंट किया करते थे बाद में इसको इटली के मूलनेवासी भी आ गया इसमें जादतर जो रोमन हिस्ट्री वो अब तक सर्वाइव इसली कर पाई जिसको रोमन हिस्ट्री को लिखा गया था गरीक और लेटिन भाशा में और यब तक सर्वाइव कर पाई सर्वाइब भी कर पाई और इसको लिखा इनी लोगों के दौरा इसको रोम हिस्ट्री को लिखा गया था और राजा कैसा था ये इस बास से जच किया जाता था कि उसका बहेवियर सेनेट के परती कैसा है जो वर्स राजा होता था वो अपने सेनेट को शक सेनेट पर शक करता था उन पर करूरता का वեवार करता था वोईलिंस करता था और कई सारे सेनेटर जो है उन्होंने मतलं वो वापस रिपब्लिक वाले स्टेट है मतल्ब गअब गजट अंतर राज्य गज़त अंतर राज्य में पहुँशना चाहते थे वह एक पनिया मैं दो कि अधर की आवार जानमा मतलब होता है कि अमनुटा बड़ती में जडी होना आप इतना सर्विस्सतो करनी लेकिन जो रोमण इम पार की आर्मी थी फैक पर फेशनल स्थिप्टार को फिस परेशनल सोलडर साल सर्वेस आपको देनी ही है यह प्रोपर पेड आर्मी थी सिस्टेमेटिक तरीके सार्मी ती और काफी आर्मी ती और फोर सेंचुरी तक लब लग बन की जो सेना थी वो 6 लाग की सेना थी मतलब इतनी अच्छी खासी बड़ी सेना थी यह सेना determine the fate of emperor मतलब इतनी बड़ी सेना थी कि राजा का भविशे तक decide कर सकती थी मतलब अगर ये सेना अच्छे से लड़ेगी तो राजा को कोई हरा नहीं सकता अगर ये चाहे तो दूसरे और सामराज्य पर कबज़ा कर सकते कि या ये धिन शेयर थे तक अच्छी खासी बड़ी सेना थी कभी कभी ये सेना मतलब अंदुलन वगेरे भी करती थी कि भाई हमारी थोड़ी बढ़ा हमें थोड़ा सब काम जदा है सेल्री कमें इसका थोड़ा सफाब रहए इस बात का भी सेना कभी-कभी आंदुलन करा कर दीती और ये जो है मतलब आंदुलन ये कभी-कभी विद्रो का रूप ले लेता था जब उन्हें लगता था कि भाई ये हमारे जो सीनियर हैं वो हम पर ध्यान नहीं दे रहे हैं मतलब हमारी बात को जादे सीरियसली नहीं ले रहे हैं इस बात का ध्यान रहे हैं जो रोमान एंपरर की रोमान एंपरर मतलब जो रोमान एंपरर की हिस्ट्री हमें मतलब ये हिस्ट्री लिखने वाले पर भी डिपेंड करता है वो हमें क्या परस्तोत कर रहा है मतलब हमें क्या दे रहा है वो ये उन लोगों ने लिखी हुई है जो सेनेटर की पिरती थोड़े प्यार महबद थे और आर्मी से थोड़ा नफरत करते थे जो इस बात का भी हमें ध्यान रखना है और अंगे चलकर सरकार ने सरकार ने आम लोगों पर टेक्स थोड़ा दिया था अन्हों पर आम लोगो पर एम्पिरर एरिस्टोक्रेसी और आर्मी एरिस्टोक्रेसी मतलब अमीर वर के लोग आर्मी ये तीन में प्लेयर थे मतलब तीन में पिलर के सकते थे उस टाइम की हिस्ट्री का कितने समय तक वो अपने सामराज जोकों अपने शाशे को करता था इस बात पर dependence करता था उसका मैं कितनाई इसकी बात कितनी ती ती यह इस बात पर भी डिबेंट करता था जब आर्मी डिवाइड होती थी तो सिवल वार होता था मतब ग्रेय युद्ध होता था उस टाइम पर चाहर अगर एक साल को छोड़ दिये जाए तो उस टाइम पर चाहर राजा एक के बाद एक कोई सक्सेशन बनें थे कोई सक्सेशन मतलब वो था एक के बाद एक राजा बने थे और काफी तेज बने थे फर्स्ट सेंचुरी तक कोई सिविल वार नहीं हुआ था मतलब स्टेबिलिटी बनी रही थी और जो राजा मतलब कोन किसके बाद राजा बने गए यह इस पर डिपेंड करता था फेमली डिसेंडेंट मतलब कोन किसका पुत्र है कोन किसकी पुत्री है इस बात पर डिपेंड करता था चाहे वो नेश्रल उनका बायो लॉजीकली उनका सन हो या फिर उनका अडॉप्टिव हो और आर्मी भी इसकी काफी रिस्पेक्ट करती थी एक एग्जांपल दिया हुए टिबेरियस का टिबेरियस को मतलब अगस्टस ने जिसने प्रिंस्पेट की नीव रखी दी इस सामराजी की अगस्टस ने टिबेरियस को गोद लिया था जो कि रोमन एंपायर से ब्लॉंग करता था क्योंकि अगस्टस की कोई संतान नहीं थी starting की 200 साल तक बहरी युद्ध बहुत कम हुएते क्योंकि अगस्टस के बाद जो टिवेरियस राजा बना था उसको जरूरत ही नहीं पढ़ी थी मतलब अगस्टस ने already इतने जादा territory पर इतने जादा जमीन पर कब्ज़ा कर रखा था मताब almost ऐसा था कि अन्यसेजरी कि भाई अल्रेड इतने जमीने इतना सारा एरिया कवर करके रखाया और कितना कब्ज़ा करो गए तो यह काफी अन्यसेजरी लगता था मतलब अगस्टस ने जब तक अपने सामराजय पर राच कराता तब तक उसके सामराजय में काफी शान देती मतलब लड़ाई जगड़ा हापस में भी कम होता था और बाहरी भी कम होता था इसने लगभा के यूफरेट रिवर तक अपना का अपना सामराज इस्थापड कर लिया था लेकिन ट्रिजन के जो आने वाले आने वाले जो मतलब सक्सेसरा आने वाले जो राज प्icz seal उन्हों ने इसको चोड़ दिया था मतलब ऑफ कर देना चोड़ देना उन्होंने वह एरिया बाद में छोड़ दिया था उस ताइम रोंग ऐंपयर काफी एक्सपांशन कर चुका था मतलब काफी सााइ लगे हुए जो थे territory थी वो भी Roman Empire के अंडर में आ गई थी East में जो Kingdom थे वो लगे हुए थे वो भी और West में जो यूफरिट रिवर थी जो Roman Empire से लगे हुए थी बाद में उसको भी Roman Empire ने अपने कबजे में ले लिया था और ये जो Kingdom है ये उस टाइम पर काफी संपन ने थे मतलब बहुत जादा रिष्ट है एक एग्जामपल दिया हुआ है हेरोट Kingdom का ये साल में 5.4 मिलियन देनारी इनकी मतलब रिवेन ने हुटा परेयर देनारी का मतलब क्या होता है देनारी एक प्रगार का 1,25,000 किलो सोने के बराबर दी देनारी बेसिकली एक रोमन इंपायर का मतलब रोमन इंपायर का उनका सिल्वर कॉइन था जिसमें उस कॉइन में लगबग साले चार ग्राम सिल्वर होता था इटली को छोड़कर बाकी के जगाओं को टेरिटरी को प्रांथ माना जाता था सिर्फ इटली को प्रांथ नहीं माना जाता था और उनसे टेक्स वसूल जाता था सेकंड सेंचुरी की बात करें तो रोमन इंपायर काफी फेला हुआ था उसकी सीमा कहा कहा तक थी सकोटलिंड से लेकर अर्मेनिया तक थी सहारा से लेकर यूफरेट तक थी और कभी-कभी तो इसके आंगे भी माना जाता है इसके आंगे भी इसकी लिमिट थी जिसी आज की जो गवर्मेंट है मौडन टायम में उस टाम पर मौडन गवर्मेंट नहीं मतलब उस टाइम पर इस प्रकारी गवर्मेंट नहीं थी मतलब प्रॉपर सिस्टेमेटिक लेकिन फिर सवाल यह उठता है कि इतनी बड़ी टेरेटरी को फिर कंट्रोल केसे किया जाता था और सेकंड सेंचुरी था कि इसकी अबादी जो थी लगभा लगभा 60 मिलियन थी तो इसका जो आंसर वह हमें अर्बनाइजेशन में मिलेगा कि उनलों कि क्या स्था सब्सक्रेटी अबहर जो उस ट keeps सेंटर उस सब्हें इसका मतलब होता है कि जो अपर क्लास के लोग है वो रोमन इंपायर मतलब रोमन एड्मिनिस्टेशन पर उनकी टेरिटरी पर उनकी राइसिंग पर उससे जुड़े हुए थे और रोमन पॉलिटिकल का सबसे इंट्रेस्टिंग पॉइंट यह है कि पावर को शिफ्ट करना इटली और प्रोवेंसिस में और सेकंड और थार्ट सेंचुरी में जो प्रोवेंसिस थे मतलब जो प्रोवेंसिस में जो ग्रोपे ओफिसर होते हैं बड़े बड़े ओफिसर होत मतलब जो अल्रेडी पावर में हैं वो ये लोग बन जाते थे और दीरे क्या हुआ इन्हों अपना अपना ही एक एड्मिनिस्ट्रेशन बना लिया मतलब दीरे दीरे ये लोग इतने पावर्फुल होगा है मतलब ये लोग आंगे चलकर से सेनेटरल मतलब सेनेटरल से भी हटा दिया बाद में इनको ही मतलब पूरी जो एड्मिन्स्ट्रेशन पावर इन्हीं लोगों को दे दी थी और सेनेटर को हटाने का सबसे बड़ा कारण ये था कि आंगे चलकर मतलब सेनेटर जादा पावर्फुल ना बन जाए मतलब उन पर सीधी सीधी रोख ही लगा दी थी फॉर्बेट कर दिया था फॉर्बेट का मतलब वो था पाबंदी लगा देना रोक रोक लगा देना फर्स्ट सेंचुरी के लास्ट में और सेगंड सेंचुरी और थर्ट सेंचुरी के स्टार्ट में जो आर्मी और एडमिस्टेशन से अब लोगबागों को प्रोवेंसे से भी रिक्रूट करने लगे थे अब मतलब जो प्रांतों से भी आर्मी और एड्मिस्टेशन के लिए लोगब आने लगे थे थर्ट सेंचुरी तक ऐसा था कि इटली में मतलब इटली में सेनेट पावर थी लेकिन बाद में ये वीक पढ़ने लगी थी जिसकी बाद में ये जो पावर है प्रोवेंसे के पास चली गई थी मेज़ोरिटी में इसका मतलब ये था कि इटली की जो पावर है वो डेकलाइन मतलब इटली धीरे धीरे डेकलाइन होने लगा था पॉलिटिकली और एकनॉमिक नजरों से दोनों से देखा जाए तो इटली अब कमज़ोर हो जोका था और इसके अलावा अब इटली कमज़ोर हुआ तो स्ट्रॉंग कौन कौन से हो इस्ट्रॉंग कौन कौन से बन रहे थे इस्पेन स्ट्रॉंग हो रहा था अफरीका का जो अगब सिस्टेमाइटिय। अपने मजिस्टेट था परिष्य ती और पूरा जूडिश्यरी सिस्टम पूरा सिस्टेमाइटिक रोमान इंपायर का वैस पूर उसके तहट ऐसा भी करते थे कि गाउँ को शेहर वालों को गाउं का सेटल स्ध्य देगए और और शहर में रहने का सबसे एडवांटिज यह था कि कभी कभी अगर कोई डिजास्टर आता है या किसी प्रकार की समझ से आती है लेकिन कुछ भी हो गाउं से कंपेर किया जाए तो शहर में जादा सुविदा मिलती थी भले चाहे केसी भी कंडिशन हो चाहे सुका हो चाहे बा कि रोमन अरबन लाइफ की मतलब रोमन में अरबन लाइफ जो शहरी करने वहाँ पर पब्लिक बात के पब्लिक बात मतलब जो बड़ा सा स्विमिंग पूल होता है और सब को मतलब पब्लिक साथ में ना सके उसका एक अलगी इंपोर्टेंस से लेकिन जब यह कॉंसेप्ट बिए ऐरं में आया थो एरान प्रोहित लोग इंजो निए इसका काफी विरोध आता लेकिन रोमन में मतलब एक हई इंटरेवरोमन में हई मतलब इंटरेवरर्टेयommes को हाई लेवल पर अरख़़ा जाता था एक पुराना केलेंडर मिलाए आर्टेलोजिस्ट को उसमें से पाया गया है कि वह लोग 176 साल के 176 दिन कुछ ना कुछ इंज्वाइब करते ही रहते थे कुछ ना कुछ इंज्वाइब पार्टी वगेरा कुछ पब्लिक बात में ना किसी ने किसी प्रकार करें इंज्वाइब करते हैं कुछ ना करते हैं